नमस्कार, मैं मनीष स्वागत करता हूँ आपको अपने इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आपके बिहार दरोगा के पीटी के अभी तक जो है वो रिजल्ट नहीं आए हैं। कट ऑफ पे डिटेल वीडियो आपने देखा होगा, मैंने बनाया था। और तकरीबन जनरल के जो मैं बता रहा हूँ छिहत्तर सतहत्तर प्लस ही जाएंगे। और देखिए, थोड़ी सी कर, कड़वी आपको बातें लग रही है, लेकिन जो चीज़ें हैं वो सही है और ये फैक्ट है। क्योंकि देखिए, बिहार में अब तो और आरक्षण पचहत्तर परसेंट की बात की जा रही है। जनरल वाले के लिए तो दिक्कत इस वजह से हो जाती है कि चलो बिहार के बच्चे फाइट कर रहे हैं तो ऑब्वियस है कि चलो बिहार की हक की बात है, लेकिन यूपी वाले बच्चे आके यहाँ पे जनरल में ही फाइट करेंगे तो ऑब्वियस है कि आपको सिर्फ क्रीम से ही लड़ना है। और ओबीसी में भी बच्चे जनरल से फाइट करते हैं, जो अच्छे बच्चे हैं, अच्छे तो सभी हैं सिलेक्शन लेने वाले, यानी कि जो टॉप वाले बच्चे हैं वो भी जनरल में चले जाते हैं। तो जनरल वाले में एकदम से वो क्या हो जाता है ना कि एकदम आप कह सकते हैं कसमकस भरी स्थिति, जनरल बोगी हो जाता है। रिजर्वेशन और जनरल में तो आपको पता ही होगा, अगर रेलवे पे सफ़र किए होंगे तो एसी में जाइएगा तो आराम से बैठ जा सकते हैं, एक सीट पे एक आदमी जाता है। लेकिन जनरल में आपको पता है कि एक सीट पे दस आदमी से कम नहीं रहता है। तो वही सिचुएशन यहाँ पे भी वैकेंसी में आपको देखने को मिल जाएगी कि जनरल का कट ऑफ सतहत्तर अठहत्तर से नीचे मुझे उम्मीद नहीं लग रही है कि नीचे जाएगा, क्योंकि यूपी वाले बच्चे भी टैलेंटेड होते हैं बिहार के ही जैसे, तो वो आके यहाँ पे कट ऑफ बढ़ाएंगे ही। चलिए, बात कर रहे थे कि कब तक इसके रिजल्ट आ जाएंगे। देखिए, फर्स्ट फरवरी यानी कि फर्स्ट वीक ऑफ जनवरी तो आ, मुश्किल लग रहा था कि आपके जो है वो रिजल्ट आ, आएंगे, क्योंकि देखिए दो महीने का टाइम दिया गया है, तो दो महीने का टाइम दिया गया है आयोग की तरफ से, तो दो महीने के बाद तो ऑब्वियस नहीं आएगा, उससे पहले ही आ जाएगा। क्योंकि दो महीने एक्स्ट्रा लिमिट दे रखी है कि ताकि बच्चे परेशान ना हो कि अब कब आएगा कब आएगा। तो कम से कम तो आपको दस से पंद्रह दिन अभी और लगेंगे, दस से पंद्रह दिन अभी मिनिमम की मैं बात कर रहा हूँ, दस से पंद्रह दिन आपको लगेंगे। हो सकता है कि बीस जनवरी के बाद ही आपको रिजल्ट देखने को मिले। तो आप क्या समझते हैं कि कब तक इसका रिजल्ट आएगा? बीस जनवरी से नीचे तो मुझे नहीं उम्मीद लग रही है। देखिए, वो बात अलग है कि ओ एम आर बेस्ड नहीं होते हैं आपके, जो भी है वो आपका जो इलेक्ट्रॉनिक बेस्ड जो है वो आपके चेकिंग होते हैं, तो इसमें भी थोड़ा सा टाइम लगता है, चूँकि छः लाख प्लस बच्चे इस एग्ज़ाम को दिए हैं तो उसमें थोड़ा सा समय लगता है। और ऊपर से बिहार भी है, हालांकि अब तो एग्ज़ाम के जितने भी रिजल्ट आ रहे हैं वो थोड़ा सा ठीक ठाक आ रहे हैं। हम लोग जब नियुक्ति लिए थे तो दस दस साल वेटिंग करना पड़ा था, दूसरे जॉब में चले गए थे तब जाके दूसरा जॉब छोड़ के आए हैं। वो अलग बात है कि बिहार का जॉब है, बिहार का जॉब देखिए ख़राब तो है ही है, सेंट्रल के रिस्पेक्ट में हम बात करें, ख़राब इन द सेंस कि पेमेंट वगैरह में इशू होगा, हर एक जगह पे आपको कुछ ना कुछ देखने को मिल जाएगा, कुछ ना कुछ आप समझ रहे होंगे इंटरनल।
सेंट्रल में ये सब लफड़ा नहीं है। लेकिन क्या है ना कि अपनी जगह, अपनी मातृभूमि, अपने आ, मतलब कि स्थान से प्यार हो जाता है तो लोगों को लगता है कि यार दो पैसा कम मिले, लेकिन यहाँ पे अपने जगह अपने लोगों के बीच रहेंगे तो ज़िंदगी अच्छे से कटेगी। अब ज़िंदगी भर पैसे ही कमाना है तो आप तो कहीं भी चले जाओ, पैसे कमाते रहो, लेकिन कभी ज़िंदगी आप जी नहीं पाए तो उस पैसे का क्या। तो कहने का मतलब ये है कि अब रिजल्ट की प्रक्रिया अच्छी हुई है, धीरे धीरे अच्छी हुई है, जल्द ही रिजल्ट आने को आ, मतलब कि उम्मीदें बढ़ी है। लेकिन फिर भी आपको ये वाला जो आपका रिजल्ट है, दरोगा का पीटी का जो रिजल्ट है, वो कम से कम तो 20 जनवरी से ऊपर ही चला जाएगा। आप क्या सोचते हैं नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। हाँ, जिनका भी नहीं भी इस एग्ज़ाम में सिलेक्शन होता है वो उम्मीद ना छोड़े, क्योंकि दरोगा की वैकेंसी लगातार आती रहती है और उसके लिए आप प्रिपरेशन कर सकते हैं। इवन आपके सी जी एल फोर की भी वैकेंसी आ रही है, तो ऐसा नहीं है कि आप दरोगा की तैयारी कर रहे हैं तो सी जी एल के लिए नहीं आप फाइट कर सकते, क्योंकि बहुत सारे सिलेबस जो है वो कॉमन ही होते हैं। तो आप तैयारी करते रहिए, मेंस का भी तैयारी कीजिए, नहीं होता है तो आपके सी जी एल फोर आपके गेट पे है, यानी कि जल्द ही आपके नोटिफिकेशन उसके भी देखने को मिल जाएंगे। और मुझे आशा है कि आपने इंटर लेवल का भी भरा होगा, तो कोई बात नहीं है, कुछ भी मिल जाए पकड़ लीजिए, उसके बाद तो आगे रास्ता क्लियर हो ही जाएगा। आशा करते हैं चीज़ें समझ में आई होगी। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करेगा। नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद।